इस वीडियो में हम बात करेंगे Canara Bank के Q4 के रिजल्ट के बारे में। तो Canara Bank का Q4 का रिजल्ट आ गया है, चेक कर लेते हैं कैसा रिजल्ट आया है, कोई डिविडेंड विविडेंड डिक्लेयर किया है कि नहीं किया है। एज सच तो ऑन फेस ऑफ it लग नहीं रहा है कि कोई डिविडेंड विविडेंड डिक्लेयर किया है। तो चेक कर लेते हैं रिजल्ट कैसे आए हैं। जो भी फिगर्स होंगे सारे आपको रुपीज़ इन करोड़ में आते हुए देखने को मिलने वाले हैं। बात करें Canara Bank की, तो Canara Bank जो है ये एक पीएसयू बैंक है। तो पीएसयू बैंक के अगर हम बात जानते ही होंगे आप कैसे रिजल्ट आते हैं, लेकिन अब की बार शायद थोड़े अच्छे रिजल्ट आते हुए आपको देखने को मिल रहे हैं। तो चेक करें अगर रिजल्ट की, तो टोटल इनकम जो आई है वो आई है twenty one thousand five hundred and twenty two rupees in crore. Last quarter twenty one thousand थी, last year same quarter fourteen thousand two hundred and twenty two crore थी। ईयर ऑन ईयर 56,000 से 84,000 पे आया है, तो काफ़ी शानदार आपको टोटल इनकम में जंप आती हुई देखने को मिली है। एक्सपेंस की बात करें, टोटल एक्सपेंस 15,000 करोड़, 16,000 करोड़, 12,000 करोड़ और ईयर ऑन ईयर एक्सपेंस थोड़ा बढ़ता हुआ आपको देखने को मिल रहा है। प्रोविजनिंग की बात करें, provisioning other than tax and contingency, okay, तो प्रोविजनिंग अगर इसकी बात करें तो प्रोविजनिंग अब की बार इन लाइन आती हुई आपको देखने को मिली है। Four thousand three hundred and twenty four rupees in crore थी, इस क्वार्टर 4,134, तो हल्की सी प्रोविजन घटी है उल्टी का मैं बात करूँ तो, लेकिन जो प्रोविजन है इन लाइन आता हुआ देखने को मिला। यूजुअली पीएसयू सेक्टर से ज़्यादा प्रोविजनिंग की उम्मीद की जाती है, लेकिन ठीक है, इन लाइन आपको प्रोविजनिंग आती हुई देखने को मिली है। ईयर ऑन ईयर प्रोविजन काफ़ी बढ़ती हुई देखने को मिली है, ग्यारह ग्यारह हज़ार एक सौ पंद्रह करोड़ से लेकर सोलह हज़ार तीन सौ दो करोड़ पर प्रोविजनिंग आती हुई देखने को मिली है। और नेट प्रॉफिट एंड टैक्स अगर हम बात करें, net profit and loss for the period की अगर हम बात करें तो 1010 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है कंपनी को। लास्ट क्वार्टर 700 करोड़ का प्रॉफिट था, तो प्रॉफिट आपको थोड़ा बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। 1010 करोड़ हुआ है, लास्ट क्वार्टर 700 करोड़ था। ईयर ऑन ईयर बात करें तो 2200 करोड़ के लॉस से, 2200 करोड़ बैंक का लॉस हुआ था गए साल, अब की बार 2500 करोड़ का बैंक को प्रॉफिट हुआ है। तो ओवरऑल रिजल्ट काफ़ी अच्छे आते हुए आपको देखने को मिल रहे हैं। ऑन फ्रंट नंबर्स की अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छे आते हुए देखने को मिल रहे हैं। अब उन्होंने टैक्स के अंदर कोई रिडम्पशन लिया है या टैक्स के अंदर उन्होंने कोई कुछ किया है पता नहीं, ठीक है, चेक कर लेते हैं बाद में, वो डिटेल में हम चर्चा करेंगे। बात करें एनपीए की तो 7.646 से एनपीए बढ़कर जो हो गया है वो हो गया 8.93, तो काफ़ी हाई एनपीए आपको आता हुआ देखने को मिल रहा है। और अगर हम बात करें नेट एनपीए की तो 2.64 से बढ़कर 3.82 हो गया है। ईयर ऑन ईयर भी आपको एनपीए और ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तो यूजुअली पीएसयू सेक्टर में मैं सिर्फ एक ही बैंक रिकमेंड करूंगा, वो है एसबीआई। अगर किसी को जाना है तो एसबीआई के पास ही जाए बैंकिंग के अंदर। अगर किसी को पीएसयू में इन्वेस्ट करना है तो मेरी तो चॉइस यही रहेगी कि आप एसबीआई को अंदर ही इन्वेस्ट करें। और अगर आपको बैंकिंग में करना है और अगर आपको प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर से दूर रहो तो, तो ज़्यादा ही अच्छा, लेकिन फिर भी अगर आपको पब्लिक सेक्टर में करना है तो आप एसबीआई में करें, वरना एचडीएफसी बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है, इनके साथ एक थोड़ा कुशन रहता है, सेफ्टी रहती है, तो ये थोड़ा ठीक लगते हैं मुझे। बाकी ओवरऑल अगर मैं रिजल्ट की बात करूँ ओके है, कोई बहुत बड़ा अच्छा रिजल्ट नहीं है कि किसी के पास है तो वो होल्ड कर सकता है। आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से आप कंसल्ट कर लीजिएगा। यूजुअली मेरे को इन बैंकों के अंदर कोई लॉन्ग टर्म विजन दिखता नहीं है। पब्लिक बैंक है, कभी अच्छा प्रॉफिट आ जाता है, कभी अच्छा लॉस हो जाता है इन्हें, तो वो कुछ कहने वाली बातें होती नहीं है, तो वो अप अप डाउन चलता रहता है। लेकिन यही अगर प्राइवेट बैंक हो तो वो अपना प्रॉफिट कंटिन्यू मेंटेन रखती है। इनका कल को कोई गवर्नमेंट के इधर से कुछ भी ऑर्डर आ जाता है, उस चक्कर में पब एन पी एस बढ़ जाते हैं, कभी प्रोविजनिंग बढ़ जाती है, तो थोड़ा दूर रहे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।